सत्यों जय किसान मैं आपका रवी आज़ाद सत्यों आठ मार्च की रात को भारतिय किसान यूनियन के राष्टिय धेक्स सोद्री नरेश टिकेट जी के बेटे भाई गोरव टिकेट जी को किसी अग्यात वेक्ति ने बम से उडाने की धमकी दी पूरे टिकेट परिवार को बम से उडाने की धमकी दी इस अग्यात वेक्ति ने कहा कि दिल्ली में भी तुमने आंदोलन किया था अगर किसानों की लडाई लड़ना बंद नहीं किया किसानों का साथ देना बंद नहीं किया आंदोलन करने बंद नहीं किये तो पूरे टिकेट परिवार को बम से उडा देंगे और ये सरकार की कानून विवस्ता की पोल खोलता है वो टिकेट परिवार जो किसानों की धरोर है जो देश के किसानों की बुलंद आवाज है जो कि मसीया चोदरी महेंदर सिंग टिकेट जी की नीतियों के उपर चलता है जो देश के किसानों की आन बान और शान है उनको भम से उडाने की धमकी मिलना परिवार को भम से उडाने की धमकी मिलना इस देश में कानून कहा है इस देश में कानून व्यवस्था कहा है ये सोचने के उपर मजबूर करता है और यह जिस अग्यात वेक्ति ने धमकी दी है उसके पीछे कोई बड़ा हाथ है हम इस वेक्ति को और उनके पीछे जो हाथ है उनको यह कहना चाहते हैं जगे तै कर लेना समय तै कर लेना बम से उडाने वारों को धूल चटा देगा देश का किसान टिक एक परिवार अकेला नहीं है पूरा देश और किसान उनके साथ है और हम भारत सरकार से भी मांग करते हैं पहले भी राष्टिय परवक्ता चोदरी राकेश्टी कैजी को कई बार धमकी मिली मुकद में भी दर्ज हुए लेकिन भारत सरकार ने आज तक घ्रह मंत्राले ने उ करवाई हो और टिकेट परिवार को चोदरी राकेश्टी कैजी को चोदरी नरेश्टी कैजी को जैड पलस की सुरक्षया दी जाए पूरे देश में घूमते हैं पूरे देश में आंदोलन के लिए जाते हैं हर राज्ये की जिम्मेवारी है उनकी सुरक्षया करना वो इस द प्रोच भी आई तो सरकार सावधान हो जाए सरकार ढूनने से भी नहीं मिलेगी अगर टिकेत परिवार की तरफ आख उठा करके भी देखी बम से उड़ाने की धमकी तो बहुत दूर की बात है सरकार तुरंत इस पर कारवाई करे अन्य था सरकार के खिलाब जोरदार विरोध भी होगा इस वीडियो को सेर करे धन्यवाद जै जवान जै